Hello everyone, welcome back to my channel. So guys, आप लोग मेरे चैनल पर अभी देख रहे हो मेरे थाईलैंड सीरीज़ और हम लोग देखते देखते पहुंच गए हैं sixth day of Thailand trip. तो पता ही नहीं चला कि छः दिन कैसे कंप्लीट हो गया थाईलैंड में। सो गाइज, लास्ट वीडियो में आप सबने देखा था कि हम लोग पुकेत में थे, फीफी आइलैंड वगैरह घूम रहे थे, लेकिन पुकेत का सफ़र हमारा ख़त्म हो गया था और हम लोग पहुँच गए थे bangkok के डोमेस्टिक एयरपोर्ट में, क्योंकि उस दिन हमें पुकेत से निकलकर bangkok जो जाना था, क्योंकि सफ़र का टाइम थोड़ा थोड़ा करके कम भी हो रहा था और हमें bangkok भी देखना था गाइज। तो इसीलिए हम लोग यहाँ पे पहुँच गए और ये देखिए हमारा नाम भी उधर मेंशन था, तो हमें कैब आके पिकअप कर लिया था एयरपोर्ट से। अभी हम लोग जा रहे हैं bangkok और हमारे होटल में चेक इन करेंगे। तो इतना सुंदर होटल हमारा है रमाडा होटल। रमाडा बहुत ही फेमस होटल है bangkok का। अगर आप लोग जाते हो तो यहाँ पे जाके चेक इन कर सकते हो। सो, हम लोग होटल में पहुँच गए थे और जो भी सारे फॉर्मेलिटीज़ थे वो हमने कंप्लीट कर लिया। अभी हम लोग रूम में चेक इन कर रहे हैं और आप सबको भी दिखाऊंगी कि कितना सुंदर रूम हमें मिला था। होटल का कॉरिडोर वगैरह भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा हमें, कुछ एस्थेटिक जैसा वाइब आ रहा था। तो अभी हम लोग रूम में जाते हैं और रूम में एंट्री करते ही हमारा रूम का वाइब कुछ ऐसा था गाइज। ये काफ़ी बड़ा रूम था और जैसे कि आप सब देख ही रहे हो कि एक किंग साइज बेड था और साइड में भी एक छोटा सा बेड उन्होंने दिया हुआ था। प्रॉपर लाइटनिंग था और कवर्ड भी दिया हुआ था, यहाँ पे लॉकर वगैरह सब कुछ था। यहाँ पे स्लीपर्स वगैरह भी अवेलेबल था और ये था हमारा वॉशरूम। वॉशरूम भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा था। सो ओवरऑल ये प्रॉपर्टी हमें काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। यहाँ पे स्विमिंग पूल वगैरह भी अवेलेबल है। Then guys check in करने के बाद डायरेक्टली हम लोग लंच करने के लिए चले गए, क्योंकि होटल रमाडा के पास बहुत सारे ऑप्शंस आपको इंडियन रेस्टोरेंट के मिल जाएंगे। तो हम लोग भी रैंडमली ऐसे एक रेस्टोरेंट में चले गए और वहाँ पे हमने नॉर्थ इंडियन थाली ट्राई किया था। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी था। सब कुछ था इस थाली में, आप सब देख सकते हो कि तीन चार वैरायटीज़ के सब्जी थे, दही वगैरह, राइस और मीठा सब कुछ था, पापड़ वगैरह, रोटी भी था। इस रेस्टोरेंट का नाम था इंडियन एक्सप्रेस और यहाँ पे आप लोग भी जाके ट्राई कर सकते हो खाना, काफ़ी टेस्टी मिल रहा था यहाँ पे। और ये था हमारे होटल का फ्रंट व्यू। ये काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रहा है। तो हम लोग वेट कर रहे थे अपने कैब के लिए, क्योंकि हम लोग जाने वाले थे कहीं घूमने के लिए, जो कि आपको थोड़ी देर में पता लग जाएगा। और एक चीज़ यहाँ पे मेंशन करना चाहूँगी, जैसे हमारे यहाँ पे ओला उबर चलता है, थाईलैंड में बोल्ट एंड ग्रैब भी चलता है। तो आप लोग बोल्ट या ग्रैब के थ्रू भी कैब बुक करके जा सकते हो, जो कि आपको थोड़ा चीप पड़ेगा और अच्छा भी रहेगा। तो गाइज हम लोग भी कैब बुक करके पहुँच गए bangkok का एक बहुत ही सुंदर जगह, जिसका नाम था Chocolate Ville. इतना सुंदर जगह मैंने पहले कभी भी नहीं देखा था। बिल्कुल भी ये सब कुछ मुझे रियल नहीं लग रहा था। मुझे लग रहा था कि मैं कहीं डिज्नी वर्ल्ड में घूम रही हूँ। एक्चुअल में ये डिज्नी वर्ल्ड जैसा ही बनाया गया है। बच्चों के लिए तो ये पूरा जन्नत है। लाइक चारों तरफ कलरफुल कलरफुल चीज़ें। ये bangkok सिटी से थोड़ी दूर जगह पे बनाया गया है। तो आप लोग अगर bangkok जाते हो तो ये Chocolate Ville बिल्कुल भी मिस मत करना गाइस, ये हाईली रिकमेंडेड प्लेस है। तो हम लोग सबसे पहले इसके टिकट लेने के लिए अंदर गए इनके टिकट काउंटर के पास। पर हेड 150 भात आपको यहाँ पे पे करना पड़ेगा। तो अंदर जाते ही हमें इसका सुंदर सा नज़ारा और भी निखरता हुआ देखने के लिए मिला।
उस टाइम पे ना थोड़ा धूप था, आप सब देख ही सकते हो, तो इतना क्लियर विजुअल नहीं आया है, लेकिन पूरा वीडियो देखोगे तो आप सबको पता लग जाएगा कि कितना सुंदर जगह है। सो, जाते ही हमें ये सुंदर हैंगिंग्स देखने के लिए मिले, छोटे छोटे बॉल्स थे यहाँ पे, छोटे छोटे घर बना के हैंग किया हुआ था। Then ऐसे पानी का था बीच में और चारों तरफ ऐसे छोटे छोटे घर बनाए गए थे, कलरफुल कलरफुल सा। ये बहुत सुंदर और बहुत बड़ा एरिया है, आपको वीडियो के एंड तक पता चल जाएगा गाइस। इसके अंदर कैफे वगैरह भी है, लोग वहाँ पे खाना पीना भी कर रहे थे। यहाँ पे हमें एक कार दिखा, ऐसे डिस्प्ले के लिए रखा गया था, तो यहाँ पे हमने थोड़ा विंटेज फोटो शूट करने के लिए ट्राई किया। Then candy land हम लोग पहुँच गए। आप लोग देख सकते हो कि कितना सुंदर है ये, पूरा सपनों की नगरी जैसा दिख रहा था। और ऐसे ही एक म्यूज़िक का पैनल यहाँ पे बनाया गया था, कार्टून्स वगैरह बनाए गए हैं चारों तरफ, सारे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट इधर रखे गए थे। और ये पिंक पर्पल वाले छोटे-छोटे घर मुझे बहुत पसंद आए। और जैसे ही हम लोग थोड़े आगे बढ़े तो यहाँ पे बच्चे खेलते हुए हमें नज़र आ गए और यहाँ पे बहुत सारे बबल्स भी उड़ रहे थे, तो ये बहुत सुंदर लग रहा था देखने में। म्यूज़िक चल रहा था बैकग्राउंड में, मैंने तो म्यूट किया हुआ है क्योंकि कॉपीराइट वगैरह आ सकता था, तो इसीलिए हमने यहाँ पे म्यूट कर लिया, लेकिन बहुत अच्छा वाइब था वहाँ पे। एक्चुअली हमें उसी दिन bangkok में ही किसी ने सजेस्ट किया था कि आप लोग Chocolate Ville घूमने के लिए चले जाओ, इसीलिए हम लोग ऐसे रैंडमली आ गए। हमें पता नहीं था बिल्कुल भी ये कैसा दिखता है, क्या था। और मैं कोइंसिडेंटली उस दिन पिंक पहन के गई थी, तो ये वाइब के साथ मेरा ड्रेस एकदम से मैच कर रहा था, क्योंकि काफ़ी सारे लोग वहाँ पे पिंक पहन के भी आए थे गाइज़। तो आप सबके सामने ये सुंदर सा Chocolate Ville का व्यू हम लोग दिखा रहे हैं इस वीडियो में। तो इसके लिए प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कर लो और शेयर तो आपको करना है अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ, ताकि आपका थाईलैंड का ट्रिप और भी ज़्यादा मज़ेदार हो जाए। ऑटो बनाया गया था यहाँ पे, स्कूटर बनाया गया था, काफ़ी ज़्यादा फोटोजेनिक प्लेस है यहाँ पे। ये छोटा सा गाड़ी का सोफ़ा जैसे रखा हुआ था, तो हमने यहाँ पे थोड़ा वीडियोग्राफी फोटोग्राफी कर लिया। और ऐसे हैंगिंग्स आपको देखने के लिए मिलेंगे। यहाँ पे छोटा सा एक्वेरियम काइंड ऑफ बनाया गया था। मतलब हर वो चीज़ का ध्यान रखा गया है जिसको देख के आपका दिल एकदम से खुश हो जाएगा। बच्चे यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इंजॉय कर रहे थे गाइस, ये बच्चों के लिए ही है, लेकिन बड़े भी यहाँ पे बहुत इंजॉय करेंगे अगर आप लोग जाते हो तो। और यहाँ पे एक बहुत सुंदर फ्लावरिंग का वॉल बनाया गया था, पूरा फोटोजेनिक था। यहाँ पे एक पेंटर भी बैठा हुआ था जो कि पेंटिंग कर रहा था, पेंसिल स्केच वगैरह कर रहा था। अगर आप लोग चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। सबसे इंटरेस्टिंग मुझे ये लगा, यहाँ पे सारी टेडीज़ को ऐसे लगाया गया था। और इसके साइड में ऐसे एक कैफ़े भी था, अगर आप लोग चाहते हो तो यहाँ पे अच्छा खासा खाना पीना कर सकते हो। पॉपकॉर्न, आइसक्रीम, चॉकलेट यहाँ पे मिल रहा था। एंड ये जो टेडी वाला कॉर्नर था ना, ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया। Then मेरे ड्रेस के कलर से मैच करता हुआ एक कार वहाँ पे खड़ा था, तो इसीलिए मैंने वहाँ पे थोड़ा फ़ोटोज़ भी क्लिक करवा लिए। वैसे मेरे सारे फ़ोटोज़ आप मेरे इंस्टाग्राम प्रोफाइल पे जाके चेकआउट कर सकते हो और वहाँ पे जाके मुझे फॉलो भी कर सकते हो।
तो गाइज़ आगे बढ़ने के बाद हमने देखा कि यहाँ पे बहुत ही बड़ा लाइन ऐसे खाने पीने का टेबल लगाया गया है। काफ़ी ज़्यादा लोग यहाँ पे बैठ के खाना खा रहे थे। छोटे छोटे ब्रिज बनाया गया था बीचों बीच में कलरफुल सा ब्रिज, तो वहाँ पे भी आप लोग फ़ोटोज़ ले सकते हो। यहाँ से इतना सुंदर व्यू आ रहा था कि मैं क्या ही बताऊँ, आप लोग खुद वीडियो के थ्रू देख ही सकते हो गाइज़। bangkok का एक बहुत ही अच्छा हैपनिंग प्लेस है ये Chocolate Ville. अगर आप लोग अपने बच्चों के साथ जाते हो तो ये सोने पे सुहागा हो जाएगा उन सब के लिए। यहाँ पे आपको खाना पीना भी मिलेगा, एंजॉयमेंट भी मिलेगा, फोटोजेनिक प्लेस भी मिलेगा और बहुत सारा कुछ नज़ारा यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा गाइज। यहाँ पे देखिए चारों तरफ लोग बैठ के खाना खा रहे हैं, सिटिंग अरेंजमेंट एकदम परफेक्ट था। और छोटे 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 घर जो बनाए गए हैं ना, बेकरी वगैरह या फिर फ्लावर मार्केट, ये ना लाइट लगने से और भी ज़्यादा सुंदर लग रहा था। और यहाँ पे फिशिंग के लिए भी थोड़ा कुछ अरेंजमेंट है। एंड यहाँ पे फूड डिलीवरी भी बहुत ही अच्छी तरीके से किया जाता है, जैसे आपने देखा वो जो छोटे-छोटे स्कूटर होते हैं उसके थ्रू। एंड यहाँ पे गार्डन ऑफ रोमांस एक बनाया गया है, ये भी काफ़ी ज़्यादा सुंदर था गाइस। यहाँ पे पूरा एस्थेटिक वाला फ़ोटोज़ आपको मिल जाएगा। ये सारे वॉल्स में जो फ्लावर्स लगे हैं ये आर्टिफिशियल हैं, लेकिन एकदम से रियल लग रहे थे। मतलब मैं जहाँ पे भी देख रही थी मुझे वहाँ पे अच्छे व्यू मिल रहे थे, तो मुझे पता ही नहीं लग रहा था कि हम लोग कहाँ पे रुके, कहाँ पे वीडियो बनाए, क्या करें। यहाँ पे डॉगीज़ को कितने अच्छे से ट्रीट कर रहे हैं आप लोग देख ही सकते हो। और तभी शाम हो रहा था तो लाइटनिंग स्टार्ट हो रहा था। ये था लैंड ऑफ इमेजिनेशन। यहाँ पे भी बहुत सुंदर सुंदर चीज़ें, क्यूट क्यूट चीज़ें रखे गए हैं, आप सबको दिख रहा होगा। एक्चुअली इतने अच्छे से सारे छोटे छोटे चीज़ों को इन्होंने मेंटेन किया है ना, तो मैं क्या ही बताऊँ। एंड हम लोग पहुँच गए थे हाउस ऑफ लाइट के पास। इसके अंदर बहुत सुंदर सुंदर डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के एलईडी लाइट्स लगाए गए थे। ये पूरा ग्लास से बनाया गया था ये जो हाउस था, और उसके अंदर ऐसे कलरफुल लाइट्स लगे थे, तो ये बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था। जैसे सपनों की नगरी मैंने पहले भी बताया है, उसी तरह का फील आ रहा था। आप लोग अंदर जाओगे तो आपको लगेगा कि दुनिया से कहीं दूर आप लोग आ गए हो। बहुत सुंदर जगह है ये। सो, आप लोग अभी से ही अपने आइटनरी में ये जगह मेंशन कर लो, बिल्कुल भी मिस मत करना इस जगह को। और ये छोटा-छोटा पानी का फुहारा भी वहाँ पे था, फाउंटेन बनाया गया था, तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। यहाँ पे एक वाटरफॉल भी बनाया गया है और चारों तरफ लाइटनिंग एकदम परफेक्टली किया गया है। और छोटे-छोटे बीच में वुडन का ब्रिज ऐसा बनाया गया है। आप लोग जहाँ पे भी खड़े हो जाओगे ना, आपको अच्छा व्यू मिल ही जाएगा। ये था वाटरफॉल का कैबिन और वाटरफॉल आप सबने देखा। एंड सामने आपको ऐसे डिज्नी वर्ल्ड जैसे मिलेगा व्यू लाइट्स के साथ। ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था गाइस, कितना सुंदर इसको बनाया गया है, आप सब देख ही सकते हो। और ये था पूरा फ्रंट व्यू। यहाँ पे चॉकलेट्स वगैरह कैंडी शेप में लगाया गया था, सारा कुछ आर्टिफिशियल था। एंड छोटे-छोटे स्नोमैन्स यहाँ पे बना के रखे गए थे और बहुत सारा कुछ चीज़ें यहाँ पे रखे गए थे गाइस। काफ़ी ज़्यादा यूनिक एक कॉन्सेप्ट था ये, तो हमें बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। सो इवनिंग हो गया था तभी और चारों तरफ लाइट भी लग गए थे, तो काफ़ी ज़्यादा सुंदर व्यू आ रहा था, आप सब देख ही सकते हो। ये था रिवर व्यू पॉइंट, बीच में तो रिवर आप सबको मैंने दिखाया।
एंड उसका जो व्यू पॉइंट था वहाँ पे भी बटरफ्लाई वगैरह बनाया गया था, तो काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रहा था पिंक पिंक कलर में। ये एक छोटा सा कैफ़े था वहाँ पे जहाँ पे बेकरी एंड आइसक्रीम वगैरह मिल रहा था। तो ऐसा ही कुछ रिवर का व्यू आ रहा था, चारों तरफ जगमगाता हुआ लाइट। यहाँ पे एक छोटा सा क्रूज या फिर शिप बनाया गया था जिसमें एक कार्टून सवार होके आ रहा है और ये सारे कार्टून्स बन के ना बच्चों को बहुत ज़्यादा एंटरटेन कर रहे थे। जैसे कि मैंने बताया ये बच्चों के लिए सिर्फ नहीं है, बड़ों के लिए भी है। बहुत मज़े कर रहे हैं सब लोग जाके। एंड ये फुदक से ऐसे खड़ा हो गया आके और ऐसे पंपिंग होने लगा। बहुत अच्छा लग रहा था इसको ऐसे देख के, तो हमने इसके साथ फ़ोटोज़ क्लिक करवाए, बहुत अच्छा लगा हमें ये देख के। सो, पूरा Chocolate Ville का माहौल आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। और दोबारा से हम लोग उसी रास्ते पे ही जा रहे हैं ताकि आप लोग देख सको कि लाइट लगने के बाद इसका व्यू कैसे चेंज हो गया और भी ज़्यादा खूबसूरत लगने लगा। एंड गाइस और एक चीज़ यहाँ पे मेंशन करना चाहूँगी कि ये जो Chocolate Ville है ये दोपहर को तीन साढ़े तीन बजे ओपन हो जाता है और रात को बारह बजे तक खुला रहता है, तो आप लोग जब भी मन करे जा सकते हो। रात को बारह बजे तक ये ओपन रहता है। यहाँ पे Chocolate Ville का पूरा डिक्शनरी बनाया गया है जहाँ से आपको रूट वगैरह पता लग जाएगा कि आपको किस तरफ क्या देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ सामने कैंडी लैंड भी एक बनाया गया था जो कि वीडियो के स्टार्टिंग पे ही मैंने दिखाया है, तो आप लोग वीडियो को अच्छे से देखो और इन्जॉय करो। सो, इसके अंदर आपको एक इंफॉर्मेशन काउंटर भी मिल जाएगा, अगर आपको कुछ पूछताछ करना है तो यहाँ से कर सकते हो। तो ऐसे ही घूमते घूमते हम लोग दोबारा से पहुँच गए उस टेडी कॉर्नर के पास, क्योंकि हम लोगों को ना उस टेडी कॉर्नर के पास वाले कैफ़े से लेना था आइसक्रीम, जो कि हमारे एंट्री टिकट में इंक्लूडेड था। अगर आप लोग भी जाते हो तो आपके एंट्री टिकट में भी आइसक्रीम इंक्लूडेड रहेगा, तो Chocolate Ville से आते वक्त आइसक्रीम खाना मत भूलना। यहाँ पे हम लोग गए आइसक्रीम खाने के लिए। यहाँ पे लिमिटेड ऑप्शन ही रहते हैं, तो आपको उसी हिसाब से चूज़ करके लाना पड़ेगा। ये देखिए पेड़ों में कितने सुंदर सुंदर ऐसे हैंगिंग्स लगाए गए हैं। मैंने जैसे बताया कि छोटे छोटे चीज़ों का ध्यान रखा गया है। एक म्यूज़ियम भी उसके अंदर है और बहुत सारे ऐसे चीज़ हैं जो कि आप लोग जाके वहाँ पे देख सकते हो। सो गाइज Chocolate Ville तो हमें बहुत ज़्यादा पसंद आया। ये घूमने के बाद हम लोग किसी और जगह पे गए थे जो कि आपको नेक्स्ट वीडियो में देखने के लिए मिलेगा, लेकिन उसके लिए आपको मेरे चैनल को subscribe करना पड़ेगा क्योंकि बहुत सारे वीडियोस आने वाले हैं। तो please subscribe to my channel अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। बहुत सारा प्यार दीजिए, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना और लाइक भी भर भर के करना गाइज़। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे कि इसके बाद हम लोग कहाँ घूमने के लिए गए थे। तब तक के लिए enjoy this video, bye bye.